Hello friends, welcome to Royal Study. Friends, आज के स्टूडियो में हम जीके के बारे में डिस्कस करेंगे। देखिए, आपके एग्जाम के लिए MP police और एसआई कांस्टेबल के एग्जाम के लिए यहाँ पे हम जीके के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो ये जीके का जो कि बत्तीसवां हमारा पार्ट रहेगा और इससे जो पहले के जो पार्ट है वो हमने ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। यदि आपने अभी तक वो वीडियोज़ नहीं देखे तो आपको आई बटन डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह उसकी लिंक मिल जाएगी, वहाँ से जाकर वो वीडियोज़ देख सकते हैं। तो देखिए, यदि आप MP police, MP SI constable कोई भी आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आप परीक्षा ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। यहाँ पे आपको MP police, MP SI से रिलेटेड बहुत सारी टेस्ट सीरीज भी मिल जाएगी, जिससे आप जो अपनी तैयारी और भी बेहतर कर पाएंगे। इसको भी यदि आप डाउनलोड करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दे रखी है, वहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। यदि आप हमारे coupon code R O Y J G O V four zero को यूज करते हैं तो यहाँ पे आपको चालीस परसेंट का पूरा डिस्काउंट भी मिल जाएगा और डिस्काउंट का पूरा लाभ भी आप उठा पाएंगे यदि आप ये कूपन कोड यूज करेंगे तो। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में इस बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। जी देखिए, उससे पहले हम यहाँ पे देख लेते हैं, पिछले पार्ट में हमने आपको एक क्वेश्चन दिया था, ओके, आंसर बताने के लिए आपको। तो क्वेश्चन क्या था ये आपको बता देते हैं। तो देखिए, क्वेश्चन था आपका आनंदीबेन पटेल के बाद मध्य प्रदेश के राज्यपाल कौन बनाए गए, ये क्वेश्चन था आपका, ओके। और इसका जो राइट आंसर है वो है आपका option number B, Lalji Tandon. जी हाँ, मध्य प्रदेश के बाद में जो मध्य प्रदेश के जो कि आनंदीबेन के पटेल के बाद में मध्य प्रदेश के राज्यपाल बनाए गए वो है लालजी टंडन। और इसका सबसे पहले राइट आंसर दिया है अरविंद जोशी जी ने, उसके बाद में जेके बनिया जी ने हमें इसका राइट आंसर क्लिक करके बताया है। तो चलिए आज के क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। आज का क्वेश्चन क्या है आपका? आज का क्वेश्चन है आपका पलामू राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है, ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर क्या रहेगा, ये रहे आपको ऑप्शन, आप यहाँ से क्लिक करके जल्दी से बता सकते हैं कि पलामू राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है। तो जल्दी से जाइए कमेंट करके बताइए कि इसका राइट आंसर क्या रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं आज के क्वेश्चनों की ओर। फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस पड़ोसी देश ने देश को अरबों ने सेरेंडिप कहा था? तो देखिए, भारत का कौन सा ऐसा पड़ोसी देश है जिसमें जो कि अरबों ने उसको सेरेंडिप कहा था? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number second, Sri Lanka. Sri Lanka को जो कि भारत का पड़ोसी देश है को इसको जो कि अरबों ने सेरेंडिप भी कहा था। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंध्र प्रदेश में तिरुपति मंदिर में किस देवता की पूजा की जाती है? देखिए, अब आंध्र प्रदेश में तिरुपति मंदिर है तो यहाँ पे इसको देखिए आप आसानी से इसको रिलेट कर पाएंगे। जैसे तिरुपति जो मंदिर है इसको तिरुपति बालाजी के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ पर आप आसानी से क्लिक कर पाएंगे तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा बालाजी। ओके, तो यहाँ पर आप आसानी से समझ सकते हैं कि बालाजी की यहाँ पर पूजा होती है। आगे बढ़ते हैं, कपिल धारा, मंदार, धुआंधार में क्या समानता है? तो देखिए, अगर इन पर नोटिस किया जाए, अगर इनको गौर से अगर समझा जाए तो यहाँ पर कपिल धारा, मंदार और धुआंधार ये तीनों जो है एक झरने हैं या फिर वाटरफॉल इनको बोल लीजिए आप। तो यहाँ पर आप ये जो तीनों हैं ये वाटरफॉल है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरुंधति भट्टाचार्य किस बैंक की प्रथम महिला अध्यक्ष हैं? अब अरुंधति भट्टाचार्य जो है बैंक ऑफ इंडिया, जो कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की प्रथम महिला अध्यक्ष है। तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है, फर्स्ट जो कि चेयरमैन ऑफ जो कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा अरुंधति भट्टाचार्य। आगे बढ़ते हैं, नर्मदा नदी पर सबसे बड़ा बांध कौन सा है? तो I hope कि आपका ये आपको सभी को इसका राइट आंसर पता चल गया होगा। यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी फोर वाला, सरदार सरोवर बांध, जो कि नर्मदा नदी पर सबसे बड़ा बांध है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने नई राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति का रिक्त स्थान में अनुमोदन किया था। तो ये जो किया था 2017 में किया था, आप सभी को पता होना चाहिए। ओके, तो ये जो कि केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा की गई थी नई राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति की का अनुमोदन, जिसको 2017 में किया था। आगे बढ़ते हैं, भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर कौन है? अब देखिए रिजर्व बैंक के गवर्नर की बात की जा रही है, बट ये जो क्वेश्चन था 2017 में आपके एग्जाम में पूछा गया था, तो उस समय जो थे वो थे आपके उर्जित पटेल। ओके, तो ये आपको याद नहीं रखना है, आपका यहाँ पर राइट आंसर रहेगा। वर्तमान में जो कौन है, तो वर्तमान में आपको बता देते हैं शक्तिदास कांत, जो कि शक्तिकांत दास यहाँ पे वर्तमान में भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर है। तो यहाँ पे आपको ये याद रखना है इनके बारे में। चलिए आगे बढ़ते हैं जी, आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय जनता पार्टी के संस्थापक कौन है? अब देखिए भारतीय जनता पार्टी या फिर बीजेपी आप बोल लीजिए इसको, बीजेपी के जो संस्थापक है कौन है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, श्यामा प्रसाद मुखर्जी। जी हाँ, भारतीय जनता पार्टी के संस्थापक श्यामा प्रकाश जो कि प्रसाद मुखर्जी, इनका पूरा नाम है, इनको आप आसानी से भी जो कि रिलेट कर पाएंगे और याद रख लीजिए इनको, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है पूछा जाता है बार बार। नेक्स्ट, ओलंपिक खेलों में व्यक्तिगत पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला पहलवान कौन है? अब देखिए ओलंपिक खेलों में व्यक्तिगत पदक की बात की जा रही है यहाँ पे, प्रथम भारतीय कौन है जीतने वाली पहलवान, और ये पहलवान है, इतना भी आपको याद रखना है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number first, Sakshi Malik. जी हाँ, ओलंपिक खेलों में व्यक्तिगत पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला साक्षी जो कि मलिक है। आगे बढ़ते हैं, भारत में सर्वप्रथम पेट्रोलियम कहाँ से निकाला गया था? अब देखिए पेट्रोलियम की बात की जा रही है, ये जो निकाला गया था सब सर्वप्रथम डिगबोई से निकाला गया था, जो कि असम के अंतर्गत आती है। तो I hope कि इसका राइट आंसर आप सभी को पता होगा पहले से, डिगबोई असम के बारे में आपने सभी ने भी सुना होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट, निम्न में से किस जिले के गांवों को क्लाइमेट स्मार्ट विलेज प्रोजेक्ट में शामिल किए गए हैं? अब देखिए क्लाइमेट स्मार्ट विलेज जो प्रोजेक्ट है इसमें जो कि जो कि यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री सतना। जी हाँ, सतना जो जिला है इसको जो कि इस क्लाइमेट स्मार्ट विलेज प्रोजेक्ट में शामिल किया गया है। तो यहाँ पर आपका इन जो कि जी, जी जो जिले दे रखे आपको चार, यहाँ पर आपका सतना राइट आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, भीमबेटका गुफाएं किस जिले में है? मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, भीमबेटका से रिलेटेड आपके एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर रायसेन। भीमबेटका की जो गुफा है रायसेन जिले में स्थित है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत की खोज के लेखक कौन है? अब देखिए द डिस्कवरी ऑफ इंडिया जो पुस्तक है इसके जो लेखक है कौन है, तो इसके जो आप सभी को इसके बारे में पता भी होगा। यदि आपने अभी तक इनके बारे में अगर आप जानना चाहते हैं बुक्स से रिलेटेड या फिर जितने भी बुक्स हैं उनके ऑथर्स कौन है, तो अगर आप ये कंप्लीटली पूरा जानना चाहते हैं तो आपको आई बटन और डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह मैं लिंक दे दूंगा gk tricks की। आप प्लेलिस्ट में जाकर gk tricks की प्लेलिस्ट देख सकते हो और वहाँ से आप जो वीडियो है वो पूरे देख सकते हैं जीके ट्रिक्स के माध्यम से, आसानी से कम समय में आप उनको पूरा कंप्लीटली याद कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू। ये जो है इन्होंने द डिस्कवरी ऑफ इंडिया जो पुस्तक थी इसके लेखक थे ये, तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है जवाहरलाल नेहरू। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, सोलहवीं शताब्दी के अंत में बादशाह अकबर द्वारा शुरू किए गए धार्मिक आंदोलन का नाम बताएं। अब देखिए सोलहवीं शताब्दी के अंत में जो बादशाह अकबर द्वारा जो शुरू किया गया था धार्मिक आंदोलन, आप सभी को I hope को उसके बारे में पता होगा, तो उसका नाम है दीन ए इलाही। जी हाँ, आप सभी ने बहुत पहले इसको पढ़ लिया होगा। और यहाँ पर दीन ए इलाही जो धर्म था इसका स्टार्ट किया था सोलहवीं शताब्दी के अंत से अकबर जो कि बादशाह अकबर के द्वारा स्टार्ट किया गया था। आगे बढ़ते हैं जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूरे कार्यकाल के लिए राज्यसभा में चुना जाने वाला एक सदस्य रिक्त स्थान की अवधि के लिए सेवारत होता है। यहाँ पर आपका हो जाएगा right answer option number four, six वर्ष, सिक्स ईयर्स बिल्कुल राइट आंसर आएगा। छः वर्ष के लिए जो कि अवधि के लिए सेवारत होते हैं जो राज्यसभा के जो सदस्य होते हैं वो। नेक्स्ट, रा-, राष्ट्रीय रक्षा अकादमी कहाँ स्थित है या फिर किस राज्य में स्थित है? अब ये जो स्थित है वो महाराष्ट्र में स्थित है, आपको ये सभी को याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, मेघमोहन रेखा रिक्त स्थान एवं रिक्त स्थान की सीमा को विभाजित करती है। अब मेघमोहन रेखा की अगर बात की जाए तो ये जो है भारत एवं पाकिस्तान, पाकिस्तान अगर भारत और पाकिस्तान के बीच की बात की जाए तो रेड क्लिफ रेखा जो कि भारत पाकिस्तान के बीच में है, और मेघमोहन जो रेखा है वो भारत और चीन के बीच में है, और डूरंड जो रेखा है, डूरंड जो रेखा है उसकी अगर बात की जाए तो भारत और बांग्लादेश के बीच में। तो ये आपको याद रखना है, इतने आप याद रख लीजिए तो यहाँ से कंप्लीटली आपको पूरा चल जाएगा पता। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी, तो ये कहाँ की थी ये आपको बताना है। तो ये जो की थी वो वेलूर में की थी, वेलूर मठ आपने नाम भी सुना होगा, तो ये वेलूर में इन्होंने की थी। तो यहाँ पर आपका सेकंड ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। और ये आपसे कंप्लीटली ऐसे पूछा जाता है कि वेलूर की स्थापना किसने की थी, तो ये जो की थी विवेकानंद की जो, जो कि विवेकानंद थे रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी वेलूर में की थी, ये आपको बताना है। तो देखिए यहाँ से रामकृष्ण मिशन की स्थापना विवेकानंद ने की थी और कहाँ की थी, वेलूर में की थी। इतना आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट, किन्हें श्वेत क्रांति के जनक एवं मिल्क मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है ये, बहुत बार आपके एग्जाम में देखने को मिला भी है। अब देखिए मिल्क मैन ऑफ इंडिया जो कहा जाता है वो वर्गीस कुरियन को कहा जाता है, आप सभी को पता भी होगा इनके बारे में। और इन्हें श्वेत क्रांति के जनक भी जाना, जो कि जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरदार सरोवर बांध की परिकल्पना इन्हों, इन्होंने की थी। अब देखिए सरदार सरोवर बांध जो है इससे रिलेटेड दो क्वेश्चन अभी अभी देखने को मिले हैं, एक ही पेपर में दो क्वेश्चन हमें देखने को मिले हैं। तो आप बिल्कुल इन बांधों को जो कंप्लीट कर लीजिए, जो I I M P, I I M P जो क्वेश्चन है उनको कंप्लीट यहाँ से कर सकते हैं पूरे। हमारे अभी बत्तीस से जो कि पार्ट इसके कंप्लीट हो चुके हैं, जिसमें हम चालीस चालीस क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं प्रत्येक पार्ट में। तो आप जो कि काउंट कर सकते हैं कि कितने क्वेश्चन हम डिस्कस कर चुके हैं इन वीडियो सीरीज़ में। तो सरदार सरोवर बांध की जो परिकल्पना की थी वो की थी आपके जवाहरलाल नेहरू के द्वारा ये की गई थी, आप सभी को I hope कि पता होगा। तो ऑप्शन नंबर सेकंड बिल्कुल आपका राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं।
भोपाल का पहला सिंचाई टैंक पलकमती इस जगह में स्थित है। अब देखिए पलकमती जो सिंचाई टैंक है, जो भोपाल का पहला सिंचाई टैंक है, ये आपका स्थित है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल आपका राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर सेकंड रायसेन। जी हाँ, जो कि भोपाल के अंतर्गत आता है, भोपाल संभाग में आता है रायसेन, और ये जो है भोपाल में स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर को फीफा अंडर सेवनटीन विश्व कप फाइनल 2017 की मेजबानी के लिए करने के लिए चुना गया था? ये जो चुना गया था वो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका राइट आंसर रहेगा, कोलकाता को चुना गया था फीफा अंडर सेवनटीन ओके विश्व कप फाइनल 2017 की मेजबानी करने के लिए कोलकाता को चुना गया था। नेक्स्ट, निम्न में से शहरों में से किसने बारहवें दक्षिण एशियाई खेल 2016 की मेजबानी की थी? और ये जो की थी वो की थी आपकी गुवाहाटी ने, जो कि असम के अंतर्गत आती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत का सबसे पुराना संग्रहालय कौन सा है? आप देखिए सबसे पुराने संग्रहालय की बात की जाए तो यहाँ पर आपका इंडियन म्यूजियम जो है बिल्कुल आपका सबसे पुराना जो कि म्यूजियम है, तो यहाँ पर आप आसानी से याद रख सकते हैं। ओल्डेस्ट म्यूजियम की बात की जा रही है तो इंडियन म्यूजियम आपका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा, भारतीय संग्रहालय। तो याद रखिए आप सभी, ये जो है भारत का सबसे पुराना संग्रहालय है। नेक्स्ट, त्रिपुरा की राजधानी कौन सी है? अब त्रिपुरा की राजधानी से रिलेटेड जो कि जितने भी राज्य हैं उनसे जो कि रिलेटेड जो राजधानी पूछी जाती है बहुत बार पूछी भी जा चुकी है। यदि आप कंप्लीटली इसकी जीके ट्रिक्स के माध्यम से वीडियो चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, हम वीडियो आपके लिए लेकर जरूर आएंगे। तो देखिए यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, बिल्कुल राइट आंसर रहेगा अगरतला। जी हाँ, त्रिपुरा की जो राजधानी है वो है आपकी अगरतला। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित वन्य जीव अभ्यारण्यों में से कौन सा होशंगाबाद में स्थित है? अब देखिए होशंगाबाद में जो अभ्यारण्य है वो है आपका बोरी वन्यजीव अभ्यारण्य। एक ओके, याद रखिए आप इसको, बहुत बार आपके एग्जाम में पूछा भी जा चुका है। नेक्स्ट, 16 जून 2017 को किस सीमा पर भारत और चीन का जो कि गतिरोध स्टैंड ऑफ शुरू हुआ? अब ये जो हुआ था वो हुआ था 2017 में हुआ था 16 जून को। तो ये जो इसका नाम था डोकलाम बॉर्डर, डोकलाम सीमा आप इसको कह लीजिए। ये जो हुआ था गतिरोध जो कि स्टैंड ऑफ बोलते हैं इसको, ये 2017 में हुआ था 16 जून को, और भारत और पाकिस्तान जो कि चीन के बीच में हुआ था। तो डोकलाम इसका नाम है, डोकलाम विवाद या आप बोल सकते हैं डोकलाम सीमा, आप याद रखिए। आगे बढ़ते हैं। मध्य प्रदेश में पंचायती राज अधिनियम कब पारित हुआ? अब ये जो पारित हुआ था 1990 में हुआ था, आप सभी को याद रखना है। पंचायती राज अधिनियम जो पारित हुआ था मध्य प्रदेश में 1990 में हुआ था। नेक्स्ट, हाल ही में भारत ने किस देश के साथ जलमार्ग द्वारा दोनों देशों को जोड़ने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा बांग्लादेश। भारत ने अभी हाल ही में बांग्लादेश के साथ जो कि जलमार्ग द्वारा दोनों देश यानी फिर भारत जो और बांग्लादेश दोनों देशों को जोड़ने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं।
राज, भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? आप सभी को इसका राइट आंसर पता है। तो यहाँ पर आपका सेकंड ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर रहेगा, टाइगर। जी हाँ, बाघ को बोला जाता है भारत का राष्ट्रीय पशु, जो कि बाघ आता है। जम्मू और कश्मीर का संविधान कब लागू किया गया था? तो ये जो किया गया था 26 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को किया गया था, ये आपको याद रखना है। उन्नीस सौ सत्तावन भी कहीं ना कहीं देखने को मिलता है, बट आप याद तारीख भी याद रखिए, 26 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन, जबकि भारत का जो संविधान है लागू किया गया था। ओके, भारत का नहीं जम्मू कश्मीर का आप याद रखिए। ओके, जम्मू कश्मीर का आप याद रखिए, यहाँ पे जम्मू कश्मीर पूछा हुआ है। जम्मू कश्मीर का जो संविधान लागू किया गया था 26 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को किया गया था। जलाभिषेक अभियान रिक्त स्थान राज्य में आरंभ किया गया था। जो जलाभिषेक अभियान स्टार्ट किया गया था ये मध्य प्रदेश राज्य में स्टार्ट किया गया था। 1815 में निम्नलिखित में से किसने आत्मीय सभा की स्थापना की थी? देखिए ये जो आधुनिक सोसाइटी है, फिर प्राचीन जो सोसाइटी है, इनसे रिलेटेड आप gk tricks का वीडियो भी देख सकते हैं। gk tricks प्लेलिस्ट है हमारी, वहाँ पे चले जाइए, आसानी से आप कम समय में याद कर सकते हैं पूरा gk tricks के माध्यम से। तो देखिए ये जो आत्मीय सभा की स्थापना की थी ये की थी आपकी राजा राम मोहन राय ने। तो यहाँ पर आप सभी को ये याद रखना है, ये की थी 1815 में। प्रधानमंत्री वय वंदना योजना के लाभार्थी कौन है? तो देखिए इसके जो लाभार्थी है वो है आपके वरिष्ठ नागरिक या फिर सीनियर सिटीजन आप बोल लीजिए। ये जो है प्रधानमंत्री वय वंदना योजना के लाभार्थी हैं। भारत में सशस्त्र सेवा सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर कौन है? आप सभी को इसका राइट आंसर पता होगा। इसका राइट आंसर होगा राष्ट्रपति, द जो कि प्रेसिडेंट है भारत के, वो बिल्कुल आपका राइट आंसर रहेंगे, क्योंकि ये जो है सशस्त्र सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर होता है। नवंबर 2017 में भारत किस शहर में साइबर स्पेस पर वैश्विक सम्मेलन GCCS आयोजित करेगा? अब देखिए जी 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 डबल सी एस की बात की जा रही है, ओके, तो ये भारत 2017 में भारत के किस शहर में जो साइबर साइबर स्पेस पर वैश्विक सम्मेलन आयोजित करने जा रहा है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल राइट आंसर है, नई दिल्ली, न्यू दिल्ली बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, तैर कर इंग्लिश चैनल पार करने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? ये थी आपकी बोला चौधरी, नाम है आपको याद रखना है। बोला चौधरी जो है तैर कर इंग्लिश चैनल पार करने वाली पहली भारतीय महिला थी। भारतीय राष्ट्रध्वज के चक्र में तीलियां कितनी होती है ये आपको बताना है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number B, okay, option number second बिल्कुल राइट आंसर है 24। जी हाँ, अशोक जो चक्र है उसके बीचों बीच जो चक्र होते हैं, ध्वज होता है, उसमें 24 तीलियां होती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। जबलपुर में स्थित महत्वपूर्ण किला है, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा रानी दुर्गावती का किला। ओके, ये आपको याद रखना है, रानी दुर्गावती का जो किला है जबलपुर में स्थित है। सिक्कों के चौथे गुरु कौन है? अब देखिए सिक्कों के चौथे गुरु जो थे वो थे आपके रामदास। आसानी से आप रिलेट कर सकते हैं, अगर gk tricks के माध्यम से मैं आपको याद करवाऊं तो यहाँ आप इसको ऐसे याद कर सकते हैं कि जैसे जो राम थे, भगवान राम थे, वो चार भाई थे, तो आप आसानी से याद रख सकते हैं कि जो चौथे गुरु थे वो कौन थे, राम थे। राम जो है चार भाई थे, तो चार चौथे आप स्थान याद रख लीजिए। ऐसे रिलेट करके आप याद सक-, रख सकते हैं। ऐसे ही हम gk tricks बनाते हैं ताकि आपको ईजिली याद हो जाए। gk tricks में चले जाइए, बहुत सारे आपको वीडियो मिल जाएगा, सिक्कों के गुरु से रिलेटेड भी वीडियो मिल जाएगा।
तो ये थे हमारे वीडियो कुछ क्वेश्चन तो जो आपको जरूर पसंद आए होंगे। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।